वेलकम टूब यूटूब चैनल जीकेवित कीरती तो गाइज आज के वीडियो में पार्ट सेकेंड पढ़ेंगे जनल नौलेज और करेंट अफेर्स के हम पर 10 प्लस क्वेश्चन है सभी क्वेश्चन में और जिन भी क्वेश्चन में इमेज की जरूरत थी मैंने वह भी इंस सबस्तों से कुछ से के क्वेश्चन जो फ्रीविएस लीप में पर Sal sulla साथ ही साथ मेरा दूसरा चैनल भी उस पहां को सब्सक्रेंगे ङूब जाएंगे medical and nurses है आप उसको YouTube में जाके सर्च कर सकते हैं आपको मिल जाएगा यहां पर चलिए हम देखते हैं तो जो भी यहां पर question है आपके लिए चाहे वो EMS का exam देने वाले हो आप 1 सितंबर को एफ चो के लिए या पर December में CRPF का सभी में बहुत ही important question रहेंगे चलिए हम स्टार्ट करते हैं यहां पर तो question number first है who is the RBI governor recent में Reserve Bank of India के governor कौन है option है यहां पर रगुराम राजन उर्जित पटेल सक्तिकांत दास और डी अर्विन सुब्रमन्यम तो guys यहां पर RBI के governor पूछें Reserve Bank of India के तो इसके पहले थे रगुराम राजन फिर उसके बाद उर्जित पटेल आए हैं और अभी current की बात की जाए तो 2018 से जो RBI के governor है वो है सक्तिकांत दास यह देखिए हां पर RBI के recent में 2020 में अभी present में जो governor है वो है सक्तिकांत दास और RBI के दो पॉइंट और हम देख लेते हैं एक तो एक इसका headquarter कहां पर है और दूसरा इसकी स्थापना कब हुई थी बहुत important point है अब के लिए तो RBI का headquarter है मुंबई में और इसकी स्थापना हुई थी एक अप्रेल 1935 को कोलकाता में स्थापना हुई थी इसकी स्थापना कहां पर हुई थी तो इस्थापना कोलकाता में हुई थी वर प्रिजेंट इसका headquarter है मुंबई में और इसके गवर्नर कौन है सक्तिकाम दास नेक्स क्वेस्चन नेम दा लीडर ऑफ दा लोकसभा लोकसभा का प्रमोख है लीडर है किसको माना जाता है और नरेंद्र मोदी निर्मला सीता रमन जो भी अपनी रिसेंट पर फाइन्स मिनि हमारे Prime minister है अमित्सा तो यहां पर आपके लिए रा mająट अंसर बताना है कि लोकसभा के लीडर कौन है सभी तो member हो गए डियर कौन है मैं आप एक सी सीचежд बता दूं कि लोकसभा का जो लीडर है वो प्रढ़ान मंत्री होते हैं देश के इंडिया में उसको माना जाता है तो य नहीं है नरेंद्र मोदी आपको याद रखना होगा कि लोग सभा का लीडर किसको माना जाता है वो होते हैं प्रधान मंत्री हमारे देश के प्रधान मंत्री एड प्रेजेंट कौन है वह नरेंद्र मोदी next is who present the annual budget 2019-2020 का और 2020 का इतिंक फरबरी में जो बजट पेज किया घया था वो किसने पेज किया था ऑप्सन है यहाँ पर finance minister, home minister, petroleum minister और d prime minister तो recent में जो budget paste किया गया था वो पेस किया था finance minister ने और पहली finance minister महिला जो मंत्री थी उन्होंने जो budget paste किया था वो थी निर्मला सीधा रमण यह बहुत ही अच्छा कॉश्चन है इसी चैनल पर आपको जीके कही चैनल पर एक वीडियो मिल जाएगा उसमें मैंने बजट जब बजट पेस हुआ था उसी दिन वीडियो डाला था आप उसको भी चाहें तो देख सकते हैं उसकी लिंक भी मैं आपको इसी वीडियो की डिस् चना चुका है तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड क्या होता है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड क्या होता है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है आप लोगों दिया हुआ है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का इसमें बहुत सारे देश हैं जुड़े हुए होते हैं जिन भी दे 27th December 1945 next is who won the first T20 World Cup पहला T20 World Cup किसने जीता था option is Sri Lanka USA India और D Canada तो पहला जो T20 World Cup जीता था according to option की बात की जाए तो वो जीता था इंडिया ने 2007 में पाकिस्तान को हरा कर इंडिया ने 2007 में साथ में पहला T20 World Cup जीता था तो यह पर राइट आंसर क्या होगा C इंडिया नेक्स्ट इस नेम दिस मुमें विस्ट इंडियन तू विना मैडल इन बैडमिंटन एड़ ओलम्पिक्स तो किस मुमें खिलाडी ने पहला है जो बैडमिंटन में जो पहला ओलम्पिक जीता था तो ओलम्पिक में जो पहली महिला इन खिलाडी थी उन्होंने जो ओलम्पिक में मेडल जीता था वो थी सायना नहवाल 2012 में हैं जो सायना नहवाल ने लंदन में जो olympics हुए थे उसमें इन्होंने bronze medal जीता था और पहली इंडियन वोमें थी जिन्होंने जो olympics में कोई medal जीता हो badminton में तो इंडिया's first ever medal in badminton at the olympic games 2012 में जो olympic games हुए थे उसमें साइना दहवाला ब्रॉंज मेडल जीता था और इंडिया की पहली महिला खिलाडी थी बैड्मिंटन खिलाडी नेक्स इस इस स्पोर्ट पर्सनालिटी इस बॉन मेडल्स इन वेरियस बैड्मिंटन टूर्णावेंट इंक्लूडिंग गोल्ड एंड़ टुथाव डाइटी वर्ल्ड चैंपियंसिप यहां पर एक इमेज दी हुई है आपको इनके लिए पहचानना है कि यह कौन है साइड विर्जा साइड नहवाल पीवी सिद्धू टी नफ दी अबब तो यहां पर जो इमेज दी हुई है इमेज पीवी सिद्धू की और इन होने दो हजार उन्दी स्वें वर्ल्ड चैंपियंसिप में मैं बैड्मिंटन में टूर्णावेंट हुआ था वर्ल्ड चैंप नफेंट के सुंद्ध में का हेड्ड कार कहां पर वॉसिंटन डी सींवें और इसकी स्थापना भी जिसनिट इन defust अ पना वी थी उसी टाइपर व्ल्ड वैंड की स्थापना हुए थी नाकीन 44 को और दवरों का हेड़ क्वार्टर भी सेब जगा है वासिंग्टन डी सी बें और ही रहा यहां पर इसका लोगो और यहां पर गूगल के सी यो तो यह ही साथ ही जाते एक और कंपनी है गूगल की जो चोटी ब्रांच है अल्फाविट करके है कुछ तो उसके भी सी यो है सुन्दर पिचै नेक्स इस हूँ डेपलप दा यूनिफाइट पेमेंट जो यूपी आई नंबर होता है उसको किसने बनाया है डेवलप किया है उसको बनाया नेस्नल पेमेंट कॉर्परेशन ओफ इंडिय एनपी सी आइने आपको इनके फुल फॉर्म याद रखने होंगे यूनिफाइट पेमेंट धैट मीजस यूपी आई और जो यहां पर एनपी सी आई है तो इसका फुल फॉर्म नेस्न याद रखनी होगी नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेशन बहुत ही इंपोर्टेंट क्वेशन अभी 15 अगस्ट के दिनी एक स्कीम लॉंच होई है वन कार्ड वन कार्ड और वन जो हेल्थ मिसन करके ये इंपलों इंडविष में बात करते हैं तो जो नेशनल डिजिटल हैल्थ मिशन जिसको 15 अगस्ट को लांच किया है प्रायम निश्ट ने ने लॉंच मोदी ने तो इसके लिए लॉंच किसमें किया है थे मैस्टव लॉंच किया है देश्ट थरवा इंडपेंडेंसर दे ब लॉंज की है नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन याद रखी हो सकता आपको एक्जाम में आ जाए क्योंकि 2020 की सबसे वड़ी योजना है नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन तो इसमें क्या होगा कि एबरी इंडियन जितने भी इंडियन है उनका एक यूनेख हैल्थ नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन के तहरत एक काड लॉंज किया गया है यूनेख हैल्थ आइडेंटिटी काड तो इस मिशन के बहुत सारे हाइलाइट्स रखी औबजेक्ट रखे गए हैं जिन भी लोगों के पास एक कार्ड होगा उनको वन टायम एक्सेस करना पड़ेगा किसी भी डॉक्टर हेल्थ केर इंस्ट्यूट में जाके उनके सभी डेटा उसमें बता दिये जाएंगे कि आपने कब कब हॉस्पिटल आए कब चेक अप हुआ कब कौन कौन सी वेडिसिन दी गई सभी चीज है आपको इस यूनेख हैल्स आइडेंटिटी कार्ड में है जो आपको वीडियो अच्छा लगाओ लाइक जरूर करते हैं अपने दोस्तों के साथ सेयर करना क्योंकि इस बार नौर से टैम्स में इसी टाइप के जीके के क्वाश्टन आने वाले हैं तो थैंक्यू फर वाचिंग अस बाइबाए झाले हैं आने लाइबाए